Hello and welcome to YCZ CLASSES. बच्चों आज के लेक्चर में हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल जो है वो करेंगे एग्जांपल 3.4, जो कि आपको स-, आपके सामने जो है स्क्रीन पे आपको दिख रही होगी। ये क्वेश्चन है बेटा, calculate the mass of the following. काफ़ी इंपॉर्टेंट है बेटा, Mole concept पे ये क्वेश्चन है। Calculate the mass of the following. पहले ही पार्ट में आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है 0.5 moles of N two gas, molecular nitrogen जो है गैस, उसका 0.5 मोल्स ऑफ नाइट्रोजन गैस का आपको मास कैलकुलेट करना है। और यहाँ पे आप ब्रैकेट पैरेंथेसिस में देख रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है mass from mole of molecule, मतलब हमें गिवन मोल है, यहाँ गिवन नंबर ऑफ मोल से आपको मास कैलकुलेट करना है, तो वो वाला रिलेशन आपने यूज़ करना है। तो अगर आपको पिछला क्वेश्चन याद हो बेटा, जब मैंने बताया था अगर नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करना हो गिवन मास से, तो फिर नंबर ऑफ मोल्स हम फार्मूला डाला था हमने given mass upon molecular mass, ये वाला। तो अभी हमको क्या करना है, अभी हमको नंबर ऑफ मोल्स गिवन है, तो अभी हमने बेटा ये मास कैलकुलेट करना है, ये जो मास स्मॉल एम है ना, ये हमने कैलकुलेट करना है। तो इसी रिलेशन से आप निकालिए, इसका फॉर्मूला बनेगा। तो ये बनेगा, जब हमने ये मास निकालना है, मास को मोल से निकालना है, तो जिसका डिनोमिनेटर कुछ नहीं वन, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई जब आप करेंगे तो एम का एम आएगा यहाँ पे, एम इज इक्वल टू ये नंबर ऑफ मोल जो आपको दिखाई दे रहा है, इसको यहाँ मोलर मास से क्या लग जाएगा, मल्टीप्लाई। तो देखिए यही फार्मूला बेटा यहाँ पर भी है, ठीक है, जो हम इस्तेमाल करेंगे solution of 3.4 example part number 1 में। यहाँ पे आपको मास कैलकुलेट करना 0.5 मोल्स ऑफ एन टू में, तो ये फार्मूला हम यूज़ करेंगे, small M equals to N into product of number of moles and molar mass, ये वाला ही फार्मूला यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बेटा पार्ट 1 में जब सोल्यूशन करेंगे इसका, हम लिखेंगे गिवन क्या है हमको, तो हम लिखेंगे गिवन, ठीक है, given number of moles, given number of moles of N two, तो given number of moles of N two equals to 0.5 moles, ये हमको दिया हुआ है। ऑल्सो अब हम जानते हैं वो दिया नहीं है, मोलर मास कैपिटल एम की वैल्यू नहीं दी हुई है। ऑल्सो या आप लिखेंगे बट we now that, लेकिन हम जानते हैं मोलर मास ऑफ एन टू। तो बेटा आपको Mole concept में मैंने बताया था, mole of a substance means atomic mass in case of atoms, mole of a substance means molecular mass in case of molecule. तो ये एन टू पहचानिए क्या है, मैंने ये भी बताया था Mole concept में, whenever the term mole is used the constituent particles must be stated. तो आपको कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का पता होना चाहिए कि वो एटम आ रहा है, मॉलिक्यूल आ रहा है या आयन आ रहा है। तो ये एन टू हम क्या बोलेंगे, N two nitrogen molecule, N two molecule बोलेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे इसका मॉलिक्यूलर मास, इसका Mole concept मा-, मानेंगे इस एन टू मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूलर मास के बराबर। तो वही मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, we know that molar mass of N two equals to, तो एक नाइट्रोजन एटम का मास होता है बेटा 14, तो दो नाइट्रोजन Atoms का मास होगा टू इंटू फोर्टीन, मैंने मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करवाना सिखाया आपको, इक्वल्स टू बनेगा ये टू फोर्टीन ज़ार ट्वेंटी एट। अब एटॉमिक मास यूनिट बोलो या ग्राम एटॉमिक मास बताओगे तो आप ट्वेंटी एट ग्राम बताएंगे। चलिए यही दो रिक्वायरमेंट्स थी हमारे पास, ये हमने पहले बता दी। अब हम आसानी से बता सकते हैं therefore mass of, therefore mass, mass that mean small M भी लिखेंगे आप साथ में, ठीक है। Mass of, mass of zero point five moles, mass of zero point five moles of N two gas is equal to, तो इसका मतलब हम ये एम कैलकुलेट करते हैं, हम लिखेंगे यहाँ पे small M that mean mass of, mass of, mass of zero point five moles of N two gas is equal to, तो number of moles N multiply by molecule, molecular mass, molar mass. तो this is equal to number of moles आपको पता है ये दिया हुआ है हमको ज़ीरो पॉइंट फाइव वैल्यू दी हुई है इसकी, और मल्टीप्लाई करेंगे मोलिकुलर मास, वो है हमारे पास बेटा ट्वेंटी एट। तो जब ट्वेंटी एट को ज़ीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, हम ऐसा करते हैं यहाँ पर कि हम ट्वेंटी एट को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, जो आंसर आएगा एक डिजिट के बाद हम लेफ्ट से, लेफ्ट से नहीं राइट साइड से क्या लगाएंगे, वहाँ पे पॉइंट लगा देंगे, यानी ये बन जाएगा आपके पास फाइव एट ज़ा फोर्टी, ठीक है, कैरी रह गया आपके पास फोर, फाइव टू ज़ार हो गया टेन और फोर हो गया फोर्टीन, वन फोर्टी। लेकिन एक के बाद आप पॉइंट लगाएंगे यहाँ पे, तो वन डिजिट के बाद यहाँ point fourteen point zero which is equal to बेटा सिंपली फोर्टीन। लेकिन ये है क्या, ये आ गया आपके पास एम इज इक्वल टू, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ ये एम इज इक्वल टू फोर्टीन, तो मास है ना, तो आप इसका स्मॉलर यूनिट क्या लिखेंगे, ग्राम। तो आ गया बेटा, it means that therefore mass of zero point five moles of N two, N two nitrogen molecule is equal to fourteen gram आपका आंसर आ गया यहाँ पे, ठीक है। चलिए बेटा पहला पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट पूछ रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है calculate the mass of zero point five mole of nitrogen atom. यहाँ फिर mass from mole of atom, ऊपर था mass from mole of molecule, ये बात आप ध्यान से सुनो, यानी इन दोनों पार्ट्स में मास पूछा जा रहा है मोल से, गिवन मोल है वहां से मास पूछा जा रहा है, लेकिन डिफरेंस देखो, ऊपर था mass from mole of molecule, इस सेकंड पार्ट में मास पूछा जा रहा है but from mole of atom, mole of atom से मास पूछा जा रहा है, ऊपर मोल ऑफ मॉलिक्यूल से मा-, मास पूछा जा रहा था। फॉर्मूला वही होगा लेकिन मास में डिफरेंस होगा। ऊपर मॉलिक्यूलर मास था नाइट्रोजन का ट्वेंटी एट, यहाँ पर एक ही नाइट्रोजन एटम का मास फोर्टीन यूज होगा।
तो यहाँ पे पार्ट सेकंड में फिर फिर आप सोल्यूशन करेंगे, आप लिखेंगे बेटा गिवन क्या है हमारे पास, आप लिखोगे गिवन, ठीक है, number of number of moles of number of moles of nitrogen, और देखिए अब की बार मैं यहाँ पे Atoms लिखूंगा, number of moles of nitrogen atom is equal to 0.5, again है 0.5 मोल, ठीक है, तो ये गिवन है। अब मैं लिखूंगा we know that, but we also we know that, एक चीज़ और लिखेंगे we know that, हम ये भी जानते हैं बेटा, क्या जानते हैं, we know that. अब ये जो सबस्टांस है जिसका मास मोल से निकालना है आपने, तो ये क्या है, ये नाइट्रोजन और वो भी एटम है, तो हम लिखेंगे we know that atomic mass, क्या लिखेंगे, we know that atomic mass of nitrogen, यानी नाइट्रोजन एक एटम का मास पूछा जा रहा है, equals to 14 atomic mass unit या ग्राम एटॉमिक मास करके आप ग्राम लिखेंगे 14 ग्राम। चलिए ये भी हो गया। तो आप आ, देरी किस बात की है, अब आप बताइए, therefore mass of this nitrogen atom from mole is calculated by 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 writing the formula n number of moles into molecular mass which is equal to, ये हो जाएगा बेटा आपके पास नंबर ऑफ मोल्स है आपके पास अगेन यहाँ पे 0.5 मल्टीप्लाई बाय मोलिकुलर मास, यहाँ पे मोलर मास जो है इस समय नाइट्रोजन एटम है तो ये 14 आएगा। अगर जैसे ऊपर मॉलिक्यूल था तो 14 टू ज़ा ट्वेंटी एट लिखा था, ये नाइट्रोजन एटम है तो 14 लिखेंगे इसका मोलर मास। ये हो जाएगा बेटा जब हम 14 को 0.5 से 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास 70, 14 फाइव ज़ार सेवेंटी, और एक के बाद पॉइंट लगाना है तो 7.0 ग्राम आ जाएगा। ये mass is equal to 7.0 gram, या जिसको आप सिंपली 7 ग्राम बोलेंगे। तो आप लिखेंगे यहाँ पे therefore mass of 0.5 mole of nitrogen atoms is equal to 7 gram आपका आंसर है बेटा, ठीक है। चलिए पार्ट नंबर थर्ड पे चले जाते हैं। पार्ट थर्ड में आपको पूछा जा रहा है कैलकुलेट, तो भाई मास ही करना है इस क्वेश्चन, इस एग्जांपल में, थ्रू आउट इस एग्जांपल में कैलकुलेट मास करना है, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे इस मास के कैलकुलेशन के मोड्स पूछे जा रहे हैं। तीसरा पार्ट है कैलकुलेट द मास ऑफ, यहाँ पे है 3.011 into ten raise power 23 number of nitrogen atoms, 3.011 into ten raise power 23 number of nitrogen atoms का मास पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आपका जो मास पूछा जा रहा है, mass here is asked to calculate in this part third of the example 3.4 from number of atoms, number of particles जिसको मैं जनरली लिखूंगा, लेकिन वो पार्टिकल्स मेरे पास यहाँ पर Atoms हैं नाइट्रोजन के बेटा। तो मैं यहाँ पे फटाफट से एक सोल्यूशन करना शुरू कर दूंगा। पार्ट थर्ड का मैं लिखूंगा गिवन क्या है मेरे पास, गिवन है बेटा number of, number of nitrogen atoms equals to three point zero one one into ten raised power twenty three, twenty three atoms of nitrogen, ठीक है। आल्सो वी नो दैट हम, हम ये भी जानते हैं, ठीक है, और एन टू का है तो एन टू का आप यहाँ पे आपको याद होगा कि हम क्या यूज़ करेंगे, मॉलिक्यूलर मास, लेकिन वैसे खैर हमें यहाँ पे मॉलिक्यूलर मास लगेगा नहीं, क्योंकि इस वक्त हमको मास पूछा जा रहा है बेटा नंबर ऑफ Atoms से, तो हम करेंगे देयरफॉर, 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 आपने मास निकालना है, ठीक है। यहाँ पे आप लिखोगे पहले number of moles, just a minute बेटा, क्या लिखो यार, पहले कैलकुलेट करेंगे। जैसे मैंने गिवन वैल्यू बताया कि गिवन हमारे पास क्या है, given number of, uh, atoms of, given number of, uh, हमारे पास है बेटा यहाँ पे given number of atoms of nitrogen, okay, वो था zero point, uh, three point zero one one into ten raise power twenty three number of atoms. तो यहाँ पे हम अब कैलकुलेट करेंगे number of moles, therefore number of moles N is equal to, तो फार्मूला यहाँ नोट कीजिए आप, नंबर ऑफ मोल जब हमने निकालना होगा बेटा नंबर ऑफ एटम से, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे गिवन नंबर ऑफ Atoms, क्या लिखते हैं हम, given number of particles generally बोलोगे आप, ऐसे हम पर्टिकुलरली इस वक्त ये पार्टिकल हमारे पास एटम है नाइट्रोजन के तो हम Atoms बोलेंगे, लेकिन जनरल सेंस से हम पार्टिकल्स लिखेंगे। Given number of particles divided by Avogadro's, divided by Avogadro's number, that is ये number of moles equals to N capital, जिसका मतलब है number of particles, number of atoms, number of molecules. लेकिन अभी जो हमारे पास है ना पार्ट थर्ड में, वो है नाइट्रोजन एटम, तो हम यहाँ पार्टिकल एटम लिखेंगे, लेकिन मैं जनरल सेंस से लिख रहा हूँ फॉर्मूला। तो number of moles is equal to number of particles upon Avogadro's number, Avogadro's number N A, ठीक है, यानी six point zero two two into ten raise power twenty three जो है, ठीक है, ये लिखेंगे, ये फार्मूला यूज़ करेंगे। तो देयरफॉर बेटा ये हो जाएगा which is equal to, that is number of moles is equal to number of particle जो यहाँ पर है वो पार्टिकल्स मतलब Atoms दिए हैं नाइट्रोजन के कितने, three point zero one one into ten raise power twenty three atoms of nitrogen, okay, divide by करेंगे एवोगैड्रोज नंबर, तो एवोगैड्रोज नंबर है हमारे पास six point zero two two into ten raise power twenty three atoms. तो बेटा ten twenty three ten raise power twenty three ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास कितना है थ्री पॉइंट ज़ीरो वन वन, ये है सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू टू, ठीक है। जब आप इस वैल्यू को इससे डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास यहाँ से आ जाएगा बेटा आ, कितना हो जाएगा ये आपके पास, ये, ये आप ऐसा कीजिए कि इसको फ़िलहाल आप इतना ही रख लीजिए बेटा, अभी आप कैंसिल आउट मत कीजिए, अभी आप इसको एज सच रख दीजिए, जैसे कि ये n is equal to three point zero one one into ten raise power twenty three upon Avogadro's number six point zero two two into ten raise power twenty three, ऐसा रख लीजिए। नाउ अब हमने फाइनली क्या करना है, मास कैलकुलेट करना है। तो आपको पता है मास जब हम मोल से कैलकुलेट करते हैं तो रिलेशन लगती है mass is equal to number of moles into molecular mass. तो अब आप लिखेंगे यहाँ पे बेटा this mass is equal to number of moles, number of moles की जगह पे आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, number of moles, number of moles, और वो भी किसका पूछा जा रहा है, नाइट्रोजन एटम, हाँ एन टू नहीं है, नाइट्रोजन एटम है, तो हम लिखेंगे नंबर ऑफ मोल्स, तो ये आपके सामने है बेटा three point zero one one into ten raise power twenty three upon six point zero two two into ten raise power twenty three, और ये एन आ गया मल्टीप्लाई बाय मॉलिकुलर मास, तो मॉलिकुलर मास हमारा नाइट्रोजन एटम है तो ये फोर्टीन आएगा इसका एटॉमिक मास। तो जब आप इसको इसके साथ डिवाइड करोगे बेटा तो ये हो जाएगा आपके पास, ठीक है, ये कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा आपके पास ये, यानी थ्री पॉइंट ज़ीरो वन वन और divide by six point zero two two जब आप करेंगे ये लगभग कितना आ जाएगा, इसको जब आप इससे डिवाइड करोगे ये आ जाएगा M is equal to zero point five multiply करेंगे बेटा हम इसको यहाँ पर फोर्टीन के साथ, जो कि आता है सेवन ग्राम, यानी ये M is equal to fourteen five हज़ार सेवेंटी हो जाएगा। एक डिजिट के बाद पॉइंट इशारे लगाएंगे और ये ग्राम लिख देंगे सेवन पॉइंट ज़ीरो, तो mass of required mass here is equal to seven point zero that is seven gram बेटा, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। चलिए फोर्थ पार्ट है बेटा इसका। फोर्थ पार्ट में हमें पूछा जा रहा है calculate the mass of six point zero two two into ten raise power twenty three number of N two molecules. तो यहाँ मास फ्रॉम नंबर अगेन पूछा जा रहा है, लेकिन फ़र्क क्या है पार्ट थर्ड और पार्ट फोर्थ में, यहाँ mass from number of number of atom से पूछा जा रहा था, यहाँ mass from number of molecule से पूछा जा रहा है। तो हम वही चीज़ यूज़ करेंगे, यहाँ पे भी हम लिखेंगे बेटा, अब सोल्यूशन में लिखेंगे we know that number of moles is equal to number of particles, number of atoms ऊपर यूज़ किया था, अभी यहाँ नंबर ऑफ Molecules यूज़ करेंगे पार्टिकल्स की जगह। तो खैर number of particles divided by Avogadro's number, पहले तो ये यूज़ करोगे, फिर उसके बाद आप एक फार्मूला यूज़ करोगे यहाँ पे एम, क्योंकि मास कैलकुलेट करना है मोल से, तो और लिखोगे एन इंटू कैपिटल एम मतलब मोलर मास। तो ये दो फार्मूलाज यूज़ करेंगे।
तो मैं पहले यहाँ पे ये इस मोल को कैलकुलेट कर रहा हूँ, is equal to N is equal to, यहाँ नंबर ऑफ, ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो है बेटा यहाँ पे वो है number of N two molecules. तो number of N two molecules यहाँ आपको दिए हुए हैं six point zero two two into ten raise power twenty three, तो आप लिख रहे हैं यहाँ पर six point zero two two into ten raise power twenty three. Upon Avogadro's number भी यही होता है six point zero two two into ten raise power twenty three. तो six raise power six point zero two two ten की power twenty three, six point zero two two into ten raise power twenty three को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वन आएगा। तो एन इज इक्वल टू कितना आ गया यहाँ पे आपके पास, ये तो वन आ गया, ठीक है, कितना आ गया ये आपके पास वन आ गया। तो जब ये वन आ गया, ये आप याद रखेंगे this implies N number of moles की वैल्यू वन आ गई। Therefore mass is equal to N into M which is equal to N की वैल्यू आपके ने वन कैलकुलेट कर दी, मल्टीप्लाई बाय मोलर मास। लेकिन यहाँ देखना है कि मेरे पास सबस्टांस क्या है, पार्ट फोर्थ में एन टू है तो ये मॉलिक्यूल है, इसका मोल होगा मॉलिक्यूलर मास, तो एन टू का मॉलिक्यूलर मास बनता है बेटा ट्वेंटी एट। तो स्मॉल एम मास जो हम हमने कैलकुलेट करना रिक्वायर्ड वो बराबर आ रहा है एन इंटू एम में एन वन और एम मोलर मास ट्वेंटी एट आ गया, ट्वेंटी एट वन ज़ार हो गया ट्वेंटी एट। तो ये रिक्वायर्ड मास जो है बेटा ये आपके पास यहाँ पे आ गया, M required, mass required is equal to twenty eight one ज़ार ट्वेंटी एट ग्राम, ये आपका आंसर आ गया पार्ट फोर का। तो बेटा आज के लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे, चार न्यूमेरिक्स किए हमने एग्जाम्पल थ्री पॉइंट फोर के, तो नेक्स्ट जो थ्री पॉइंट फाइव है ये हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे और टेक्सचुअल क्वेश्चंस भी फिर शुरू करेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही बेटा, गुड बाय, टेक केयर। आपको बताना चाहूँगा लास्टली कि आप वीडियो लेक्चर्स को बेटा फर्स्ट टू लास्ट देखिए प्लीज़, ठीक है। जब आप लेक्चर को फर्स्ट टू लास्ट देखेंगे तभी जाकर आपको हर एक चीज़ जो है वो समझ में आएगी। तो आज के लेक्चर में इतना ही, good bye, take care, stay fit and stay safe.